आज की वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं फ़ोटोशॉप में outer glow के बारे में। अब अगर आपने स्ट्रोक वाली वीडियो देखी है और वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका है तो फिर ये outer glow वाला वीडियो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी समझने में। तो ये भी कुछ उसी तरह से काम करता है और इसके अंदर भी कुछ वैसे ही ऑप्शंस हैं। और कभी-कभी outer glow और स्ट्रोक को मिलाकर एक डबल स्ट्रोक वाला इफेक्ट भी क्रिएट किया जाता है। अब फोटोशॉप पे चलने के पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो एक प्लेलिस्ट का पार्ट है जहां पर मैं स्टार्टिंग से फोटोशॉप सिखा रहा हूं एक एक टूल को। तो आपको प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, तो प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करना। तो अब सीधा चलते हैं फोटोशॉप की तरफ और देखते हैं कि outer glow का इस्तेमाल हम लोग किस तरह से करते हैं। तो यहाँ हम लोग आ चुके हैं फोटोशॉप पर और मैंने इस बार पहले से ही सारे इमेजेस को और टेक्स्ट को ले रखा है यहाँ पर, ताकि हमें बाद में इंपोर्ट ना करना पड़े और उसमें ज़्यादा टाइम ना जाए। और यहाँ पर जो कि हम लोग outer glow की बात करने जा रहे हैं, जो कि जनरली हम लोग वाइट कलर में रखते हैं, तो इसलिए यहाँ पर मैं बैकग्राउंड को वाइट नहीं रखूँगा। उसके लिए हम लोग यहाँ पर जाकर सॉलिड कलर में जाते हैं और यहाँ से हम लोग कोई भी कलर ले सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा डार्क टाइप का ही लेता हूँ और यहाँ पर हम लोग ओके पर क्लिक कर देंगे और हम लोग कुछ इस तरह के बैकग्राउंड पर काम करेंगे। और यहाँ पर सबसे पहले तो मैं अपने टेक्स्ट वाले लेयर को विजिबल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हमारा ये जो है टेक्स्ट वाला लेयर अब ये विजिबल है। outer glow के लिए भी हमें ठीक उसी तरह से राइट क्लिक करना है लेयर पर और ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाना है और ब्लेंडिंग ऑप्शंस में हमें मिलता है ऑप्शन outer glow का। तो यहाँ पर सेकंड लास्ट ऑप्शन आपको दिख रहा होगा outer glow का। जब हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि एक वाइट कलर का आउटलाइन जो है वो आ चुका है मेरे टेक्स्ट के अराउंड। और इसके अंदर जब आप नोटिस करेंगे तो ये ठीक वही सारे ऑप्शंस है जो कि हमें स्ट्रोक के अंदर मिलता है। अब इस outer glow में भी हम लोग ठीक उसी तरह से ओपेसिटी वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे अगर मैं ओपेसिटी को कम करूं तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो ग्लो है वो काफ़ी कम हो गया है और हम पीछे का जो ब्लू साइड है वो देख पा रहे हैं। अगर हम ओपेसिटी को इंक्रीज़ करें तो हमारा वाइट जो है वो पूरा हमें दिख रहा है और उसके पीछे जो ब्लू है वो हम नहीं देख पा रहे हैं। और ठीक उसी तरह से हम लोग यहाँ पर नॉइज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो अगर मैं नॉइज़ ऐड करूँ तो आप देखेंगे थोड़ा डॉटेड टाइप का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैं ओके पर क्लिक करके आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर जाकर मैं जूम टूल को सिलेक्ट करूँगा और जब हम लोग यहाँ पर जूम करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से डॉटेड आ गया है और पिक्सेलेटेड हो गया है, चूँकि हमने नॉइज़ को ऐड किया है। अगर हम लोग यहाँ पर वापस से जाएँ, यहाँ पर इफेक्ट्स जो लिखा हुआ है इसी पर अगर हम लोग डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ से डायरेक्ट भी ये बॉक्स हमारा खुल जाएगा। और यहाँ पर outer glow में जाकर जब हम लोग नॉइज़ को कम करेंगे तो आप देख सकेंगे कि ये जो डॉटेड है यहाँ पर वो कम होता चला जाएगा। तो अगर मैं ज़ीरो कर दूँ पूरा तो आप देखेंगे ये पूरा डॉट्स जो था वो सारा ख़त्म हो गया है यहाँ से। तो नॉइज़ कुछ इस तरह से काम करता है। अब उसके नीचे यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सेलेक्टेड है और बगल में हमें ये ऑप्शन दिख रहा है। तो ये ऑप्शन जो है वो सॉलिड कलर का है और ये जो है वो ग्रेडियंट का है। जैसे अभी वाइट कलर है यहाँ पर तो आप देख सकते हैं पूरा वाइट है। अगर मैं यहाँ पर जाकर कलर चेंज कर दूँ, जैसे अगर मैं रेड कर दूँ तो आप देख सकते हैं कि ये इस तरह का कलर जो है रेड जो है वो आ चुका है। और उसी तरह से हम चाहें तो किसी भी और कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अगर मैं ब्लू की तरफ जाऊं तो आप देख सकते हैं ब्लू जो है वो हो जाएगा, या फिर अगर मैं ग्रीन करूं तो ये थोड़ा ग्रीनिश टाइप का जो है वो हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग सॉलिड कलर के किसी भी ऑप्शन को यहाँ पर से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी तरह से अगर हम ग्रेडियंट में जाएँ तो ग्रेडियंट में भी हमें अलग-अलग तरह के कलर्स मिलते हैं और बहुत सारे पहले से भी ऑप्शंस मिलते हैं, आप चाहें तो यहाँ से भी क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ जाएँ और ब्लूज़ में जाएँ तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इफेक्ट जो है वो यहाँ पर से आप क्रिएट कर पाएंगे। उसके नीचे हमें ऑप्शन मिलता है ये टेक्निक का, जो कि अभी सॉफ्टर पर सेलेक्टेड है। इसके अंदर जब हम लोग जाएंगे तो आपको ऑप्शन दिख रहा होगा एक प्रिसाइज का। तो जब मैं प्रिसाइज सेलेक्ट करूंगा तो आप देख सकते हैं ये कॉर्नर्स जो है वो काफ़ी हार्ड कॉर्नर्स हो गए हैं। अब ये कॉर्नर्स जो है वो उतने सॉफ्ट नहीं है। और जैसे ही अगर मैं सॉफ्टर पर सेलेक्ट कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये जो कॉर्नर्स है वो थोड़े सॉफ्ट कॉर्नर्स हो गए हैं, हल्का ब्लरी टाइप का ये हो गया है। तो टेक्निक से हम लोग ये चीज़ चेंज कर सकते हैं। और उसके नीचे हमें स्प्रेड का ऑप्शन मिलता है। तो स्प्रेड को जब हम लोग इंक्रीज़ करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परसेंटेज का साइन है, मतलब कि कितना परसेंट आप चाहते हैं कि और ज़्यादा स्प्रेड करे। तो ये तो हमारा साइज़ है कि कितने पिक्सल का हमारा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ये स्प्रेड का ऑप्शन जो है वो हम लोग ये डिसाइड कर सकते हैं कि कितना परसेंट ये स्प्रेड होना चाहिए। और ये outer glow का इस्तेमाल मैं अपने थंबनेल्स में बहुत ज़्यादा करता हूँ। जैसे इस टेक्स्ट वाले लेयर को मैं ओके पर क्लिक कर देता हूँ ताकि यहाँ पर ये जो outer glow है वो रह जाए, और कंट्रोल ज़ीरो से मैं फिट टू स्क्रीन कर लूँगा और मैं ये टेक्स्ट वाले लेयर को हाइड कर दूँगा। और उसके बाद हम लोग ये ऊपर वाले लेयर पर आएंगे जिस पर हमारा एक इमेज है, और यहाँ पर हम लोग इफ़ेक्ट्स में जाएंगे। तो हम राइट क्लिक करेंगे और ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाएंगे, और ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाने के बाद हमें यहाँ पर outer glow जो मिल रहा है उस पर हम लोग क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि एक बाउंड्री सा क्रिएट हो गया है। और मैं अपने थंबनेल्स के लिए क्या करता हूँ कि मैं अपनी फ़ोटो को यहाँ से कट करके एक नेक्स्ट लेयर में ले लेता हूँ और उस पर मैं ये outer glow अप्लाई करता हूँ। तो जैसे अगर मैं क्विक सिलेक्शन टूल को सेलेक्ट करूँ और इसके साइज़ को पहले तो मैं छोटा कर लेता हूँ, और यहाँ पर अगर इस सब्जेक्ट को मैं सेलेक्ट कर लूँ और यहाँ पर हम लोग बहुत ही रफ सा सिलेक्शन क्रिएट कर रहे हैं, और अगर मैं इसे एक नेक्स्ट लेयर में ले लूँ तो उसके लिए हमें सिंपली कंट्रोल जे प्रेस करना होगा। और आप देख सकते हैं कि इस पर जो अप्लाई हुआ है वो कुछ इस तरह का अप्लाई हुआ है, और कुछ इसी तरह का इफेक्ट जो है आप मेरी थंबनेल्स पर भी देखते होंगे। अब ये इस लेयर पर अपने आप इसलिए इफेक्ट अप्लाई हो गया क्योंकि मैंने इस लेयर से डायरेक्टली कॉपी कर दिया था। अगर यहाँ पर ये इफेक्ट अप्लाई नहीं रहता तो यहाँ पर हमें अलग से इफेक्ट अप्लाई करना पड़ता। और जो डबल स्ट्रोक की मैं बात कर रहा था वो हम लोग कुछ इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं कि हम लोग जैसे ही इफेक्ट्स में जाएंगे तो इफेक्ट्स में जाने के बाद हमें स्ट्रोक वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा, और हम लोग जैसे ही यहाँ पर स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा जो स्ट्रोक है वो क्रिएट हो गया है। और स्ट्रोक में जब हम लोग जाएंगे तो अभी ये ग्रेडियंट सेलेक्टेड है, तो मैं इसे सॉलिड कलर कर देता हूँ, तो ये अभी ब्लू कलर का स्ट्रोक जो है वो क्रिएट हो गया है। और यहाँ पर outer glow जो है उस पर भी टिक किया हुआ है, मतलब वो भी सेलेक्टेड है। तो इसके साइज़ को मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ क्योंकि अभी ये साइज़ जो है वो ज़ीरो पर है। जैसे ही मैं इसके साइज़ को इंक्रीज़ करूँगा तो आप देख सकते हैं कि एक वाइट कलर का outer glow जो है वो भी अप्लाई हो गया है। तो कुछ इस तरह से हम लोग डबल स्ट्रोक अप्लाई कर सकते हैं, मतलब कि एक स्ट्रोक जो है वो इस स्ट्रोक का है और सेकंड वाला जो है वो outer glow का है। तो कुछ इस तरह से हम लोग फोटोशॉप में outer glow का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको स्ट्रोक के साथ मिला के हम लोग डबल स्ट्रोक वाला इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो अब जाने के पहले मैं एक बार फिर से बता दूं कि ये वीडियो एक प्लेलिस्ट का पार्ट है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में मैंने स्टार्टिंग से फोटोशॉप के एक एक टूल को सिखाया है, तो प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करना। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।